हाय गाइस गाइस आज हम आपको जेम्स की खतना स्टोरी सुनाने जा रहे हैं। जेम्स की खतना स्टोरी सुनाने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए जेम्स की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। जेम्स के परिवार में कुल चार लोग थे। पिताजी, दो बड़ी बहनें और सबसे छोटा जेम्स। उसकी मम्मी बचपन में ही किसी बीमारी के चलते गुजर चुकी थी। जेम्स के पिताजी गल्फ कंट्री में जॉब करते थे और जेम्स की बहनें लीसा जो सबसे बड़ी थी, उसने बड़ी बहन के नाते एक समझदार पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी उठा रखी थी। अपने भाई बहनों का ख्याल रखने के साथ वो एक स्कूल में टीचर की नौकरी किया करती थी। और जेम्स की दूसरी बहन जिसका नाम रीता था, वो कॉलेज में पढ़ रही थी। अब प्रशांत जेम्स के बारे में बताते हुए कहते हैं कि जेम्स छोटा था और मम्मी नहीं थी, इसलिए दोनों बहनों ने और उसके पिताजी ने उसे बहुत लाड प्यार से पाला था और हद से ज़्यादा लाड प्यार मिलने की वजह से जेम्स बहुत ज़िद्दी हो गया था। अब आगे कहानी में प्रशांत उस वाक्य को बता रहे हैं जहाँ जेम्स के बहनों ने प्रशांत के हाफ़ खतना वाले पेनिस को फॉलो करते हुए जेम्स का पूरा खतना करा दिया और कहानी में जेम्स के दो बहनों की खुसर फुसर प्रशांत ने स्क्रिप्ट में की है, जो बहुत ही मज़ेदार है। प्रशांत कहते हैं कि कहानी उनके टीनेज के वक्त की है, जब उस वक्त के, उस वक्त में सेक्स या नंगे पहन की गंदगी दिमाग में नहीं थी। बस अच्छे मार्क मार्क लाना यही एक टास्क दिमाग और दिल में रहता था। प्रशांत और जेम्स साथ में पढ़ते थे। लीसा स्कूल में टीचर थी, इसलिए कभी कभार लीसा जेम्स और प्रशांत को कुछ कुछ सब्जेक्ट में एग्ज़ाम के वक्त हेल्प किया करती थी ताकि पेपर अच्छे से जा सके। प्रशांत एक बार पढ़ाई के लिए जेम्स के घर रुक गया, जहां वो दोनों रात देर तक पढ़ाई करने वाले थे और सुबह फिर से जल्दी उठकर लीसा की हेल्प लेते हुए कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले थे। रात के, रात में जेम्स पढ़ाई के बीच उठकर बाथरूम गया और कुछ ही देर में ज़ोर से चिल्लाते हुए बाहर आया और उसकी आवाज़ सुनकर उसकी दोनों बहनें लीसा और रीटा दौड़ते हुए आई और उन्होंने जेम्स को ठीक से देखा। तब जेम्स अपने प्राइवेट पार्ट पे हाथ रखकर ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। उस वक्त लीसा ने उसे उजाले में लाया और देखा कि जेम्स की बुल्ली पैंट के चैन में फंस गई है और बुल्ली चैन में, चैन की चिमटी में फंसने की वजह से जेम्स दर्द से छटपटा रहा था। फिर लीसा और रीटा ने आहिस्ते आहिस्ते चैन में फंसे हुए जेम्स की पेनिस के फॉरस्किन को आहिस्ते से निकाल दिया और उसकी पैंट उतारकर उसे नंगा कर दिया ताकि एंटीसेप्टिक क्रीम लगा सके। फिर जेम्स के पेनिस पे क्रीम लगाने के बाद लीसा ने जेम्स को कहा कि आज की रात नंगे ही सो जाओ, क्योंकि तुम्हारी नुनू पे जख्म हो गया है हो गया है और सूजन आ गई है। उस पर जेम्स जिद पे आकर कहने लगा कि नंगा नहीं सोऊँगा, मुझे शर्म आ रही है, प्रशांत मुझे नंगा सोते हुए देखेगा तो स्कूल में चिढ़ाएगा। उसकी जिद देकर प्रशांत ने कहा कि अरे बाबा, मैं नहीं चिढ़ाऊँगा, तेरे प्राइवेट पार्ट पे कट लगा है और तू पैंट पहन के सोएगा तो तुझे तकलीफ़ होगी। तब जेम्स जवाब में बोला, ऐसी बात है तो तू भी नंगा सो जा। जेम्स की बात सुनकर लीसा समझ गई कि जेम्स उसे स्कूल में कोई चिढ़ाए नहीं, इसलिए प्रशांत को भी नंगा सोने के लिए कह रहा है और अगर कल को प्रशांत उसे चिढ़ाता है तो वो भी प्रशांत को जवाब में नंगा देखकर बोल बोलकर चिढ़ा सके। जेम्स की जिद देखकर लीसा ने प्रशांत को रिक्वेस्ट की कि प्रशांत आज के दिन प्लीज़ जेम्स की बात को मान जा, नहीं तो ये पागल रात भर अपनी जिद पे अड़ा अड़ा रहेगा और ना ही किसी को सोने देगा। लीसा की बात सुनकर प्रशांत ने कहा, ठीक है, आप लोग बाहर जाइए, आज के दिन मैं पैंट उतार के सो जाता हूँ। फिर लीसा और रीटा रूम से बाहर जाने के बाद प्रशांत ने अपनी पैंट उतारी और सिर्फ शर्ट पे जेम्स के पास सो गया। जेम्स और प्रशांत के गहरी नींद में सोने के बाद कुछ देर बाद लीसा और रीटा जेम्स के बुल्ली के जख्म और सूजन को ठीक से देखने के लिए दबे कदमों से उनके रूम में आए और जेम्स की बुल्ली को ठीक से देखने लगे। उस वक्त रीटा की नज़र प्रशांत के बुल्ली पे पड़ी और उसने लीसा को चिमटी लेते हुए दबी आवाज़ में कहा, अरे ये देख, ये देख क्या है, प्रशांत की बिल्ली तो सामने से पूरी गोल गोल दिख रही है। तब लीसा ने रीटा से कहा, अरे हाँ, इसका तो कुछ अलग ही दिख रहा है। तब लीसा ने और गौर से प्रशांत के पेनिस को देखा और रीटा से बोली, जरा देख तो, जेम्स और इसकी बुल्ली में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। फिर रीटा ने लीसा से कहा, इसका प्राइवेट पार्ट जेम्स से इतना अलग क्यों है, जरा देखूं क्या बात है। तब लीसा ने रीटा से कहा, जरा आराम से देख, अगर उसकी आंख खुल गई तो वो नाराज़ हो जाएगा। पहले ही जेम्स के जिद पर।
जिद जिद को पूरी करने के लिए बेचारा अपनी पैंट उतार कर नंगा सो गया है। लीसा और रीटा ने खतना के बारे में सुना तो था, लेकिन उन्होंने कभी खतना किया हुआ पेनिस देखा नहीं था, जिस वजह से वो खतना के और बगैर खतने वाले पेनिस का फ़र्क समझ नहीं पा रहे थे। और प्रशांत का हाफ़ खतना होने की वजह से उसकी फॉरस्किन पेनिस ग्लांस यानी कि पुल्ली के सुपारी के पीछे पूरी तरह से फोल्ड हो जाती थी और पेनिस हेड पूरी तरह से ओपन रहता था। और खतना की वजह से तेरह साल की उम्र में प्रशांत के पेनिस का साइज़ भी अच्छा खासा डेवलप हो चुका था, जिस वजह से बुल्ली के सॉफ्ट रहते हुए भी काफ़ी मोटी लगती थी। रीटा और लीसा ने देखा कि प्रशांत गहरी नींद में है। तब रीटा ने मस्ती करते हुए लीसा को पूछा, दीदी, ज़रा ये गोल गोल बनी हुई रिंग को टच करके देखूँ? तब लीसा ने कहा, मुझे ऐसा लगता है कि ज़रूर इसे बचपन में सुसु करने में कोई प्रॉब्लम हुई होगी और इसके पेरेंट्स ने इसके प्राइवेट पार्ट का कोई ऑपरेशन करवाया है। मैंने मेरे स्कूल में ये सुना है कि कुछ लड़कों का सूसू में प्रॉब्लम होने की वजह से लड़कों को छोटा सा ऑपरेशन किया जाता है। ये कहते हुए लीसा ने ही प्रशांत के बुल्ली को ठीक से देखने के लिए हाथ में पकड़ा और जैसे ही उसने फॉरस्किन के फोल्ड को पेनिस हेड के ऊपर की तरफ़ खींचा, प्रशांत के पेनिस की फोल्ड हुई फॉरस्किन खुल गई और पूरी तरह से पेनिस ग्लांस को ढक दिया। ये देखकर रीटा को और मस्ती करने की सूझी और उसने कहा, लीसा से, लाओ ना दीदी, थोड़ा मैं खेलूं। और रीटा प्रशांत के फॉरस्किन को आगे पीछे करते हुए प्रशांत के बुल्ली से खेलने लगी। आ, आगे हुआ यूँ कि प्रशांत को गहरी नींद प्रशांत तो गहरी नींद में था, लेकिन उसके बुल्ली को टच करने की वजह से उसके बुल्ली में पूरी तरह से इरेक्शन आ गया। रीटा की मस्ती देख लीसा ने उसके सिर पे एक टप्पू मारा और बोली, ये गलत बात है रीटा, छोड़ दे उसे, वो बेचारा गहरी नींद में है। लीसा की बात सुनते ही रीटा ने तुरंत प्रशांत के पेनिस को छोड़ दिया। तब दोनों बहनों ने देखा कि पेनिस से हाथ हटाते ही फॉरेस्किन दोबारा पहले की तरह फोल्ड होकर पेनिस हेड ग्लांस के पीछे रिंग बनाकर फोल्ड हो गई है और और बुल्ली की गुलाबी टोपी खुलकर दिखने लगी है। फिर रीटा और लीसा ने जेम्स की पेनिस के कट पे दोबारा एंटीसेप्ट एंटीसेप्टिक क्रीम लगा लगा दी और वो दोनों जाकर अपने कमरे में सो गई। और लीसा ने सोते हुए ये सोचा कि प्रशांत के पेनिस का ज़रूर कोई अच्छी बात है। अच्छी बात के लिए ऑपरेशन हुआ है और अगर इस ऑपरेशन के हेल्थ बेनिफिट हैं तो जेम्स का भी ऑपरेशन करवाना ही पड़ेगा। कहानी में प्रशांत ये बताते हैं कि लीसा ना ही जेम्स की बड़ी बहन थी, बल्कि मम्मी के गुजरने के बाद उसने रीटा और जेम्स को भाई बहन की तरह नहीं, बल्कि बच्चों की बच्चों की तरह पाला है और उन दोनों को कभी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। अगले दिन सुबह लीसा जेम्स को हॉस्पिटल ले गई और उसके पेनिस को डॉक्टर को दिखाते हुए लीसा ने डॉक्टर से कहा, डॉक्टर, कल जेम्स की नुनू पैंट के जिप में फंस गई थी, लेकिन कल रात बहुत ज़्यादा लेट हो गया था, इसलिए मैं इसे आज सुबह होते ही दवा खाने ले आई हूँ। तब डॉक्टर ने लीसा की बात सुनते हुए जेम्स को बेड पर लेटने के लिए कहा और जेम्स की पैंट को उतारकर उसके पेनिस के जख्म को चेक करने लगा और जेम्स से पूछा, क्या कोई जल्दी में थे? क्या जो जिप लगाते हुए खुद के पेनिस को पैंट के अंदर डालना भूल गए? ये तो अच्छा है कि घाव छोटा है, नहीं तो टाँके लगाने पड़ते थे। ये कहते हुए डॉक्टर ने जेम्स के पेनिस को दवाई से साफ किया और कहा कि अगली बार ध्यान से जिप लगाया करो। फिर लीसा ने जेम्स को बाहर बैठने के लिए कहा और डॉक्टर से लीसा ने कहा, डॉक्टर, ये दूसरी बार है जो जेम्स ने अपनी फॉरेस्किन पैंट के जिप में फंसा फंसा लिया है। अगली बार ऐसा ना हो इसलिए कोई रास्ता नहीं है क्या? तब डॉक्टर ने कहा कि उसे अंडरवेयर पहनने की आदत डालने, डाल दो। तब डॉक्टर को दोबारा सवाल करते हुए लीसा ने कहा कि कोई तो परमानेंट सॉल्यूशन होगा जिस वजह से इसकी फॉरस्किन हमेशा पेनिस ग्लांस के पीछे की तरफ रहे और आगे जिप में फंसने की कोई झंझट ही ना रहे। तब जवाब में डॉक्टर ने कहा कि ऑलरेडी जेम्स की एक्स्ट्रा फॉरस्किन पहले ही, पहले से लंबी है, उसमें फॉरस्किन को हमेशा पीछे करने की तरफ फोल्ड करके रखना पॉसिबल नहीं है। तब लीसा ने डॉक्टर को बताया कि कल रात उसने जेम्स के हम उम्र दोस्त के पेनिस को देखा जिसका फॉरस्किन अपने आप ही पेनिस हेड के पीछे तरफ, पीछे की तरफ फोल्ड हो जाती है। उस पर जवाब देते हुए कहा कि अगर किसी बच्चे की शॉर्ट फॉर स्किन हो तो ही इस उम्र में अपने आप ही पीछे फोल्ड हो सकती है, या फिर अगर आप हाफ सरकमसीजन करवाते हो तो ही आप कह आप कह रहे हैं कि ये पॉसिबल हो सकता है, या फिर नॉर्मल सरकमसीजन जो कि, जो कोई बच्चा, सॉरी, जो कई बच्चों का होता है, उसमें फॉरस्किन पूरी तरह से हटाई जाती है और उस वजह से बच्चों को यानी लड़कों को इस तरह के हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। तब जवाब में लीसा ने डॉक्टर को thank you कहते हुए कहा कि डैडी से फ़ोन पे डिस्कशन कर जेम्स के सरकमसीजन के बारे में कुछ सोचना पड़ेगा, क्योंकि कल रात की उसकी तकलीफ़ में से मैं सोच में पड़ गई हूँ कि आगे अगर घर से बाहर इस तरह की कोई इमरजेंसी होती है तो हमारे लिए बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। फिर कुछ ही दिनों में लीसा के उसके पिताजी से सारी बात शेयर की और बताया कि जेम्स का सरकमसीजन करवाना ही बेहतर होगा, तो आप बताएँ कि मैं क्या करूँ। तब जवाब में जेम्स के डैड ने कहा कि ऐसे हेल्थ के मामले में ज़्यादा सोचो मत और अगर डॉक्टर सरकमसीजन के लिए बोलता है तो करवा लो। फिर जैसे ही ऑपरेशन यानी सरकमसीजन वाली बात जेम्स ने सुनी, उसने कहा कि मैं कोई ऑपरेशन नहीं करवाने वाला हूँ। तब लीसा ने उसे कहा कि देख, बार बार तेरी नुनू जिप में फंसती है और तुझे तकलीफ़ होती है, और क्या तू चाहता है कि हर बार तुझे ऐसी तकलीफ़ होते रहे? तब भी जेम्स नहीं मान रहा था। तब लीसा ने जेम्स को कहा कि प्रशांत के नुन्नू का भी ऑपरेशन हुआ है और उसी वजह से उसकी नुन्नू कभी जिप में नहीं फंसती है। तब जेम्स ने रोते हुए कहा कि तुम लोग झूठ बोलते हो। फिर अगले दिन लीसा ने प्रशांत को घर बुलाया और सारी बात बताई और कहा कि जेम्स सरकमसीजन के लिए नहीं मान रहा है, इसलिए हम चाहते हैं कि तुम अकेले में एक बार अपनी नुनू जेम्स को दिखा दो और ऐसा बताओ कि तुम्हारा बचपन में ही नुनू का ऑपरेशन हुआ है। तब प्रशांत जेम्स के रूम के अंदर गया और जेम्स से झूठ बोला कि मेरी भी पुली बचपन में पैंट के जिप में फंस गई थी, इसलिए मेरा भी ऑपरेशन हुआ है। तब जेम्स ने कहा कि तुम दीदी के कहने पर मुझसे झूठ बोल रहे हो। तब प्रशांत ने उसके सामने खड़े होकर पैंट से अपनी पेनिस निकाला और खुले हुए ग्लांस पेनिस को बताया और कहा कि देख, ऑपरेशन के बाद बुल्ली ऐसी बन जाती है और जिप में बुल्ली की चमड़ी फंसने का सवाल ही नहीं आता है।
फिर क्या, प्रशांत के पेनिस को देखने के बाद जेम्स को ये समझ में आ गया कि अब अपनी ही अपनी तो कटवानी ही पड़ेगी और रोने धोने का कोई कोई भी नाटक काम नहीं आने वाला है। फिर जेम्स ने लीसा को कहा कि ठीक है, करो मेरा ऑपरेशन, लेकिन मुझे दुखना नहीं चाहिए। तब हंसते हुए लीसा ने कहा कि वो सब तू डॉक्टर पे छोड़ दे, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। फिर अगले कुछ दिनों के में लीसा ने अपने फैमिली डॉक्टर के सजेशन से जेम्स का किसी सर्जिकल हॉस्पिटल में सरकमसीजन करवाया और जेम्स को अंडरवियर पहनने की आदत डाल दी। बस यहीं पे जेम्स की खतना स्टोरी ख़त्म होती है। आप सब ज़रूर बताइएगा आपको जेम्स की खतना स्टोरी कैसी लगी। इस स्टोरी को हमें प्रशांत ने भेजा था। स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा।